शेराम चर्णानूरागी आचारे राजमिश्राजी से धर्म संस्पृती और एस्ट्रलोजी से सम्मंधित जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल मानस जोतिश ग्यान को अभी सब्स्राइब करें और बेल के बटन को क्लिक करें जैस्त्रियराम बहुत बहुत स्रागत है आपके अपने यूट्यूब siyaanlus मäनस जोतिश ग्यान में मैं हूँ आपके शाथ आचारे राजमिश्रा नौरात्र का तीसरा दिन माता चंद्रघंटा का दिवस सास्र कहता है चंद्रघंटा या मियस्यास्या चंद्रघंटा जिनके मस्तक पर अलहतकारी चंद्रमा बिराजमान हो उस देवी का नाम है चंद्रघंटा ये देवी हमारे जीवन में जित्ती नेगटिविटी होती है उस नेगटिविटी को दूर करने वाली देवी मानी जाती आपका मस्तिस्क शदेव सचेत हो जाता है यदि आप बहुत आलस से अपने बाड़ी को ऐसा फिल कर रहे हैं कि एक्टिब नहीं है मेरी बाड़ी शदेव मैं परेशान रहता हूं मुझे समझ नहीं आता क्या काम करना है तो माता चंद्रगंटा की आराधना निश्चित माता सभी लोग भागवान शंकर और माता पार्वती हैं गुरु पितुमात महिश भवानी प्रणवव दीन बंद दिनदानी अगर हम इनकी आरातना करते हैं इन माता की तो निश्चित रूप से बहुत क्रिपा प्राप्त होती है जीवन से डिप्रेशन दूर होता है जीव माता चंद्रघंटा की जो आराधना है वो मद्ध समय में करनी चाहिए माता चंद्रघंटा को शदैव आपको क्या अरपित करना होता है आपने हरा नारियल देखा है हरा नारियल का जल जा करके हरा नारियल काट करके उसमें से जो जल निकलता है उस जल को एक लोटे में डा करके और माता चंदरघंटा कुल लिजा करके अरपृत की किजिए और उन से आराम से हाध जोड करके प्रार्तना करनी है एक मंतर का उचारण करना है सिर्फ मंदर की परिस्ति भो दूर जाएगे फिर वह जो जल आपने माता को च्ड़ाया था उस जल को आपने ग्रहन कर लेना है आप देखेंगे दवा काम नहीं कर रही थी तो यह दुआ आपके उपर काम करेगी और आपका जो जीवन है वो शुक्षम रधियों से परिपूर हो जाएगा आपने क्या करना है कोई और जानकारी रहे गई है कुछ और जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं या किसी प्रकार का रत्न रुद्राक्ष इत्यादी आपको प्राप्त करना है संस्थान में कॉल कीजे पूरी तरह से आपको प्राप्त होगा जीवन आपका परिवर्तित हो जाएगा आज के कारिकरम के लिए इस पर सितना ही फिर मैं नए कारिकरम के साथ आपके सामने हाज रूंगात पकले, जैसरी राम.